दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ जनधन खाते के बारे में। क्या आपके जनधन खाते में नहीं आए अभी तक पाँच सौ रुपये? तो इसका कारण और समाधान मिलेगा आपको इस वीडियो में। दोस्तों, जब से महामारी फैली है, केंद्र सरकार देश के नागरिकों की मदद के लिए हर संभव कोशिश कर रही है। जैसे पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत किसानों को दो हजार रुपए देने की बात हो या फिर उज्ज्वला गैस धारकों को लगातार तीन महीने फ्री गैस देने की बात हो, सरकार ने हर संभव मदद की है। ऐसे में सरकार ने जनधन खाता धारकों को पाँच सौ रुपए देने का ऐलान भी किया था और यह पाँच सौ रुपए लगातार तीन महीने तक जनधन खाता धारकों के खाते में आने की बात वित्त मंत्री द्वारा भी कही गई थी। तो अप्रैल महीने की पहली किस्त पाँच सौ रुपए जनधन खाता धारकों के खाते में सरकार ने डाल दिया है और इसी तरह लगातार अप्रैल, मई और जून यानी लगातार तीन महीनों तक पाँच पाँच सौ रुपए आपको यानी जनधन खाता धारकों को दिया जाएगा, यानी कुल मिलाकर पंद्रह सौ रुपए। लेकिन बहुत से ऐसे लोग भी हैं जिनके जनधन खाते में पाँच सौ रुपए सरकार की तरफ से क्रेडिट नहीं किए गए हैं। तो इसका क्या कारण है, क्यों अभी तक कुछ जनधन खाता धारकों के अकाउंट में पैसे नहीं जमा हुए हैं, यह एक चिंता का विषय है क्योंकि आधे से ज़्यादा अप्रैल बीत चुका है लेकिन अभी तक पाँच सौ रुपए की जो पहली किस्त आने वाली थी अप्रैल के पहले सप्ताह में, वो अभी तक जनधन खाता धारकों के कुछ धारकों के अकाउंट में नहीं आया है। तो इसके समस्या का समाधान क्या है, तो कैसे पाँच सौ रुपये मिलेगा जनधन खाते में, तो बने रहिए वीडियो के साथ, पूरा वीडियो देखिए जिससे पूरी जानकारी आपको मिल सके। साथ ही अगर पीएम किसान धारक आप हैं तो कैसे मिलेगा दो हजार रुपए किसान को, तो ये वीडियो भी आप जरूर देखें। साथ ही वृद्धा, विधवा और विकलांग लोगों को दिए जा रहे हैं सरकार की तरफ से पेंशन, तो ये वीडियो भी आप जरूर देखें जिससे आप इसका लाभ उठा सकें। इसके साथ ही उज्ज्वला गैस धारकों को तीन महीने तीन सिलेंडर लगातार फ्री दिए जा रहे हैं, तो इन सभी के बारे में सारी जानकारी आपको इस चैनल में मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आने वाला वीडियो आपको लगातार मिलता रहे, जिससे आप इसका लाभ उठा सकें। सो फ्रेंड, मैं हूं अमित पाठक और आप देख रहे हैं Facts With Amit Pathak. तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, इसमें लिखा हुआ है जनधन योजना के महिला बैंक खाता धारकों के खाते में बुधवार से पैसे आने लगेंगे। केंद्र सरकार की घोषणा के अनुसार सभी महिला लाभुकों के खाते में पाँच पाँच सौ रुपया जमा कराया जाना है। ये पैसा केंद्र सरकार सीधे महिला लाभुक के जनधन खाते में जमा कराएगी। इसके लिए सभी बैंकों को दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने जनधन खाता धारकों के लिए जनधन खाते में पाँच रुपए आने वाले तीन महीने तक देने का वादा किया था, लेकिन इसमें यह शर्त थी कि जनधन खाता धारक एक महिला होनी चाहिए। यदि आपके घर में ऐसा कोई जनधन खाता है तो आपको तीन अप्रैल से लेकर नौ अप्रैल के बीच में पाँच रुपए दिए जाएंगे, लेकिन ये पाँच सौ रुपये आपके खाते में लास्ट अंक के हिसाब से भेजे जा रहे हैं। जनधन खाते के अंतिम संख्या जिसकी जीरो या एक है, सरकार उनके में दो अप्रैल को पैसा जमा करेगी और वो तीन अप्रैल को जाकर निकाल सकती है। ठीक इसी प्रकार से जिनके जनधन खाते की संख्या अंतिम की दो या तीन है, वो तीन अप्रैल को सरकार उन्हें पैसा देगी और चार अप्रैल को जाकर निकाल सकते हैं।
ऐसे ही जिनकी अंतिम संख्या चार या पाँच है, सरकार उनके में चार अप्रैल को पैसा जमा करेगी और वो सात अप्रैल को जाकर निकाल सकती हैं। ठीक इसी प्रकार जिसके अकाउंट की अंतिम संख्या छः या सात है, सरकार उनके में पाँच अप्रैल को पैसा देगी और वो जाकर आठ अप्रैल को निकाल सकते हैं। और जिनकी अंतिम संख्या अकाउंट की आठ या नौ है, सरकार उनके में छः अप्रैल को पैसा देगी और वो जाकर नौ अप्रैल को जाकर पैसा निकाल सकती हैं। तो कुछ इस प्रकार से रूल हैं जिनके माध्यम से ही आप उस प्रकार से पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन आज 19 अप्रैल हो गया है, कई जनधन खाता धारकों के खाते में पाँच सौ रुपये नहीं आए हैं, तो इसका कारण मैं आपको बता देता हूं। जनधन खाते में जब भी खाते खोले गए थे, यानी जीरो अकाउंट वाला खाता जब खोला गया था, तो बहुत से लोगों ने जीरो अकाउंट खुलवा तो लिया था, लेकिन जनधन खाते में उसमें कोई देन लेन नहीं किया था, ना पैसे डाले थे ना ही निकाले थे। इस वजह से वह जनधन खाता एक्टिव नहीं माना जाता है और इस वजह से उसमें पैसे नहीं डाले गए। बात करें अगर बड़े बैंकों की, जैसे H D F C bank, P N B bank, Axis bank या फिर एस बी I bank, इन बैंकों में जिनका भी जनधन खाता है उनमें पाँच सौ रुपये आ चुके हैं। बड़ी बात यह है कि सिर्फ महिला जनधन खाता धारकों को ही पाँच सौ रुपये की किस्त दी जा रही है, पुरुषों के जनधन खाते में पाँच सौ रुपये नहीं आएंगे। तो मोदी सरकार ने सिर्फ पाँच सौ रुपये महिला जनधन खाता धारकों को ही देने की बात कही है। तो पुरुष वर्ग अगर आप हैं तो जनधन खाते में आपके अकाउंट में पैसे नहीं आएंगे, सिर्फ आपके परिवार में महिला जनधन खाते धारक में ही पैसे पाँच सौ रुपये आएंगे। तो आशा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाला वीडियो आपको मिलता रहे और आप जानकारी हासिल कर सकें।